नमस्कार, आप सभी मित्रों को कार्तिक मास की हार्दिक शुभकामनाएँ। कार्तिक मास सभी मासों में श्रेष्ठ मास माना गया है। यह भगवान विष्णु को भी बहुत ही प्रिय है। इस मास में बहुत से पर्व आते हैं और व्रत भी आते हैं। आज हम बात करेंगे कार्तिक मास कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी को आने वाले पर्व धनतेरस के बारे में, उससे जुड़ी पूजन विधि व कथा के बारे में। मित्रों, कार्तिक मास धनतेरस के दिन बहुत से लोग सोने चांदी के बर्तन, गहने आदि को खरीदना बहुत ही शुभ मानते हैं। कुछ लोग तो इस दिन झाड़ू को खरीदना भी बहुत ही शुभ मानते हैं। धनतेरस के दिन ही समुद्र मंथन के समय भगवान धनवंतरि का प्रकट्य हुआ था और आज ही यमराज के निमित्त दीपदान किया जाता है। आज हम इसी पर बात करेंगे कि किस प्रकार दीपदान करें, दीपदान का पूजा विधान क्या है और इससे जुड़ी छोटी सी एक कथा व भगवान धनवंतरि के पूजन के विषय से जुड़ी हुई बा, बातें करेंगे। आइए दीपदान से शुरू करते हैं। धनतेरस के दिन यमराज के निमित्त दीपदान किया जाता है। घर के मुख्य द्वार पर दक्षिण की ओर मुंह करके एक पात्र में अन्न रखकर उसमें दीप रखा जाता है व दीपक का पंचोपचार पूजन किया जाता है। धूप पंचोपचार पूजन धूप, दीप, गंध, नैवेद्य व तिलक से किया जाता है। इसी से जुड़ी एक बहुत ही पौराणिक कथा है, जिसके अनुसार एक बार यमराज अपने दूतों से पूछते हैं कि हे दूतों, जब आप प्राणियों के प्राणों का हरण करके लाते हैं तो क्या आपको दुख नहीं होता? दूत कहते हैं, प्रभु दुख तो बहुत होता है। विशेषकर उस समय बहुत दुख होता है जब किसी युवा का विवाह हुए दो या तीन ही दिन हुए होते हैं और हमें उनका प्राण हरण करना पड़ता है, या किसी मंगल उत्सव पर हमें उनका प्राण हरण करना पड़ता है। प्रभु, उनके संबंधियों का रुदन और क्रंदन सुनकर हमारा हृदयाघात होता है, लेकिन क्या करें, यह है हमारा कार्य है। लेकिन प्रभु, कुछ ऐसा बताइए जिसको करने से मनुष्य को अकाल मृत्यु का भय ना रहे। यमराज कहते हैं, आपने यह बहुत ही अच्छी बात पूछी है, मैं ज़रूर इसके विषय में आपको बताऊंगा।
कार्तिक मास की कृष्ण पक्ष की आने वाली त्रयोदशी पर जो धनतेरस के दिन मेरे निमित्त दीप दान करेगा, उसे कभी भी अकाल मृत्यु का भय नहीं सताएगा। इस तरह से मित्रों, यह एक कथा है जो कि धनतेरस के दिन दीपदान से, यमराज के निमित्त दीपदान से जुड़ी हुई है। आइए मित्रों, अब हम भगवान धनवंतरि के प्रकट्य उत्सव के बारे में बात करते हैं। समुद्र मंथन के समय भगवान धनवंतरि समस्त रोगों को औषधि का एक कलश लेकर प्रकट हुए थे। इस दिन आयुर्वेद के जितने भी विद्वान होते हैं, वो भगवान धनवंतरि की प्रतिमा बनाकर उनका श्रद्धा पूर्वक पूजन व प्रसाद वितरण करते हैं और सभी के स्वास्थ्य के लिए मंगल कामना करते हैं। वह अगले दिन भगवान धनवंतरि की मूर्ति का विसर्जन करते हैं। ये तो थी मित्रों धनतेरस से जुड़ी हुई छोटी सी कथाएं व उनसे जुड़ी हुई पूजन विधि। यदि मित्रों आपको हमारा यह वीडियो अच्छा लगा हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए व वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और यदि हमारी जानकारी अच्छी लगी हो तो उसे शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।